हेलो एवरेवन वेलकम बैग तो मैडिप चैनल गाइस तोडें इन इस वीडियो वी गॉन टॉक अबाट वाट इस डिपेंडेंसी गाइस यह इंटर्वी में पूछा जाने वाला सबसे ज्यादा यूनो शेमस कोश्चन कह सकते हो और बहुत ही ज्यादा पॉपलर कोश्चन है जो कि अकसर आप से यह कोश्चन पूछा जा सकता है इंटर्व्य काबिन में सबसे पहले समझते हैं कि डिपेंडेंसी इंजेक्शन क्या होता इस टर्म्स का मीनिंग क्या होता अगर हम एक डेफिनेशन की रूप में समझें हम इसे प्राक्टिकल भी अचीव करेंगे सो डो अपिकर या एक प्रजेक्ट में कई क्लासे बंच PETER सोती है और कोई ना कोई क्लास एक धूसरी ट्रॉस्टी ड्रेक्ली और यो इस पहले प्राक्टिकल लेवल पर समझेंगे जैसे मालों यह person है, just imagine, he is a person, and person की stage क्या होती है, पहले उसका पहले बचपन होता है, then वो, you know, 18 प्लस एब हो जाता है, ठीक, उसके बाद, you know, self-dependent हो जाता है, definitely, so, उसके बाद, उसकी साधी होती है, then, उसका एक, you know, old ले जाती है, ठीक है, बुढ़ापा उसका, जिसको कहत हम लोग, तो guys, समझे, जब हम children है, as a children, so, we depends on parents or family, so guys, here you can see, so, मतलब कि यह person, जब यह child होगा, तो यह depends किस पे करता है, parents पे, जैसे ही बड़ा हो जाता है, 18 प्लस एब हो, तो हम depends करते हैं, किस पे, jobs पे, job पे depend करते है, why we need job, because of money, so, through the job, we can earn the money, और उस money के थूँ हम अपन needs fulfill करते हैं, तो मतलब directly और indirectly हम लोग, job पे depend करते हैं, parents पे, जब हम बचपन होता है, तब भी depends होते हैं, और even बड़े हो जाते हैं, तब भी हम dependent रहते हैं, अपने parents पे, right, उसके बाद जब हमारी साधी हो जाती है, okay, married person की बात कर रहो, तो वो wife पे depends होता है, कैसे होता है, ज हम wife पे depends होते हैं, ठीक है, क्योंकि हम अकेले सारी चीज़े नहीं manage कर सकते हैं, तो यह होती हमारी dependency, और guys, दूसरा क्या है, जब हम बुढ़े हो जाते हैं, जब हमारी stage आती, जब बुढ़े हो जाते हैं, तो उस stage में हम depends होते हैं, अपने children पे, okay, कि वो बनाये ताकि help करे, जो कि हम physical level से उतने strong नहीं रहेंगे बुढ़ापे में, so definitely every person wants this thing, okay, तो यह होती हमारी dependency, I hope, यह काफी basic और simple और real life example है, तो मैंने इसलिए इसलिए example को बनाये ताकि आपको relate कर, तो we are dependent, you can say, okay, so guys, I hope यह आपको basic scenario समझ में आएगा, okay, now अब move करते हैं, थोड़ा सा practical oriented, programming level से एक यहाँ पे समझते ही चीज़ों को, जैसा कि आपने अगर हमारी previous वीडियो देखी होगी, जिसमें मैंने inversion of control के बारे में discussion किया है, right, तो आप easily यह example relate कर पाऊगे, जैसे कि वहाँ पे मैंने एक engine नाम का interface बनाया था, और classes बनाया थी, bike और car, अभी मैं bike को consider कर रहा हूं सि we have one bike, okay, so bike किस पे depend करती, bike depend करती, engine पे, because बिना engine के bike चली नहीं सकती, कोई meaning ही नहीं है न, engine का, वो मलब डबा हो गई, right, तो engine पे depend होती, और किस पे depend होती, guys, और वो depend करती, fuel पे, ठीक है, engine पे depend करती, fuels पे depend करती, जो कि जिसे हम लोग पैट्रोल या फिर oil पे depend करता, right, उस उसके थू हमारी bike run करती है, उसके पास some other factors like keys, keys के थू हमारा current flow होता है, then हमारी bike start होती है, then you know running stage पहुंचेंगे, पहले start होगी, तभी running stage पहुंचेंगे, और some other factors like you know, जैसे कि tire में air होनी चाहिए, so air पे depend करती है, क्योंकि air नहीं होगी, तो भी वो चल नहीं सकती है, तो मत मतलब कई various factors पे, you know, dependency है, इस bike की, engine पे depend करता है, fuel पे depend करता है, keys है की नहीं उस bike की, तभी वो start होगी, और उस bike में air है की नहीं है, you know, tire का air, तभी वो चले, running stage में आएगी, तो ये होती है dependencies, मतलब एक object dependent है, some other objects, it is known as dependency guys, I hope आपको ये basic simple funda समझ में आ चुका होगा, right, अब guys बढ़ते हैं, जैसे कि previous example में मैंने discuss किया हुआ था, कि एक interface था, right, और उस interface के अंदर एक method था, start नाम का, जो कि अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखे, तो please जाके उसे पूरा देखे, दो पार्ट में मैंने device किया हुआ, inversion of control को, एक में मैंने practically चीजों को बना क अचीव करके दिखा है, और दूसरे में मैंने, first part में मैंने उसे theoretically, you know, cover किया, right, तो guys यहाँ पे देखे, मैंने क्या किया, अभी मैंने implements keyword यूज नहीं किया, तो avoid करिएगा, तो यहाँ पे engine के अंदर एक method था, और उसको मैंने implements किया था, bike और car class के था, right, तो इस तरह से म मतलब की क्या है, इस देखे, एक object, एक object बंदा है, some other objects, मतलब की जैसे कि अभी हमने bike की discussion किया है, तो bike क्या है, engine पेटिपेंट करता है, keys पेटिपेंट करता है, fuel पेटिपेंट करता है, मतलब की, अब सोचो, अगर हम inheritance लगाएंगे, तो कितनी classes को inherit कर सकते हैं, एक ही class, क्य can easily achieve that, but, अगर मान लोग बहुत सारे various factors हों, तो कितना आप comma separator के बनाओगे, तो हम लोग क्या करते हैं, एक दूसरा तरीका होता है, जिसे कहते है, hazard relation, is a relation के through नहीं जाते हैं, हम hazard relation के through जाते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं, इस तरह से कुछ, आप देख सकते हैं, मैंने क्य इसे interface लगा सकते हैं, बट अभी मैं समझाने के लिए समझा रहा हूँ, हमने क्या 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 है, engine को बना दिया class, अब क्या होगा, कि बहुत सारी चीजों पर depend करता है, bike हमारी, engine पर depend करती है, fuel पर depend करती है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, fuel नाम का, you know, interface भी बना सकते हैं, it's not big deal, so engine नाम का हम interface भी बना सकते हैं, class भी बना रहे हैं, यहां class के थरूँ समझने के खुशिश कर रहे हैं, माल लोग कि हमारे पर दो classes है, engine है, fuel है, ठीक है, तो हम किस तरह से इसको अचीव करेंगे, guys, यहां पर देख सकते हैं, जैसे कि हमने क्या किया, उसके class के अंदर हम उसका object बनाएंगे, एक होगा inheritance हम करके achieve करें, एक होगा कि उसके अंदर एक line लिखें, ठीक है, इस तरह से जो statement मैंने लिखा, उसका उस particular class का object बनाएं, तो क्या होगा, उसकी जो भी properties है, functionality है, वो मैंने inherit कर ली, अब guys, यहां पर समझने वाली बात है, कि मतलब कि bike dependency engine पे, त you can also access through the inheritance, but इस lines हम कई तरह से कर सकते हैं, क्योंकि, one object made by multiple, you know, sub-objects, you can say, लेकिन यहां पर guys क्या है, देखिए, यह जो right hand वाला portion है, new engine, यह है dependency, यह है hard-coded statement, जो कि हम अगली next video में practical level पे समझेंगे, तो I hope आपको यह समझ में आ चुका होगा, कि एक class आज जब दूसरे class पे depend करती है, मतलब bike जो है, बीना engine के run नहीं हो सकती है, it is known as dependency, nothing, बाकि अभी code level पे आप मस सबज़े क्या है, वो हम अपनी next video में समझेंगे, so I hope आपको dependency समझ में आया होगा, अब next video में dependency injection, properly, किस तरह से practical level पे, और एक program के तरू किस तरह से achieve करते हैं, पूर को हम नेक्से करिया, so guys if you like it then give us thumbs up, please subscribe to my channel and also share that video, I will meet you next video.